हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप बहुत अच्छे होंगे। और आज हम पढ़ लेते हैं bsc 5th semester physics का एक most important topic Sommerfeld atomic model क्या होता है। आज सब कुछ इस लेक्चर में कवर करने वाले हैं। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो छोड़ना बिल्कुल नहीं है। unit 5 है vector atomic model, और पेपर का नाम तो आप लोगों को याद ही है, पेपर सेकंड है quantum mechanics and spectroscopy. चलिए मैं डाल दूं हेडिंग, उसके बाद हम बातें चीतें करते हैं। क्या हेडिंग है हमारा भैया? सोमरफील्ड। अरे यार सोमरफील्ड इतना इजी मॉडल पढ़ा रहे हो सर आज आप, सोमरफील्ड। ठीक है बेटे, लाइन पे ध्यान देना, Sommerfeld atomic model. Okay sir, okay, Sommerfeld atomic model छोटा सा, ज़्यादा बड़ा नहीं है, ठीक है। Sommerfeld atomic model, अच्छा ठीक है। तो sommerfeld atomic model कौन लाया, कब लाया और क्यों लाया? अरे भैया कौन लाया, कब लाया और क्यों लाया, ये तो सोमरफील्ड ही बताएंगे। लेकिन इससे पहले बोर का परमाणु मॉडल पढ़ लो, जिसने नहीं पढ़ा है डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक डाल दूंगा, आप वहां जाकर देख सकते हो। अच्छा, एक थोड़ी सी नज़र हल्की सी बोर के एटॉमिक मॉडल पे डाल लेते हैं, क्योंकि इसका एक मेन पॉइंट है जिसकी वजह से ये आया, वरना क्यों आता? जब इसने गलती करी होगी तभी तो संशोधन करने के लिए ये आया होगा। अब इसने गलती कौन सी करी है वो पकड़ में आ गई ना, तो sommerfeld atomic model हम सीख जाएंगे। अब वो गलती को हमें ढूंढना है। अब देखो क्या होता है, क्या होता है कि बोर के एटॉमिक मॉडल के अनुसार हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में प्रत्येक रेखा की एक निश्चित आवृत्ति होती है, प्रत्येक रेखा की एक निश्चित आवृत्ति होती है। लाइन पर फोकस करना, ये 100 रुपए की लाइन है, ठीक है। यानी कि प्रत्येक रेखा एक अकेली रेखा होनी चाहिए, प्रत्येक रेखा एक अकेली रेखा होनी चाहिए। इसके साथ ना इसके माँ बाप हो, ना इसका भाई बहन हो, ना इसके दोस्त हो, ना इसकी गर्लफ्रेंड हो, कोई नहीं हो, अकेली होनी चाहिए प्रत्येक रेखा, ठीक है, एक अकेली रेखा होनी चाहिए। लेकिन जब एक्सपेरिमेंट किए गए, यानी कि प्रयोग किए गए, तो पाया कि यार इस रेखा के साथ में, ध्यान देना, इसको बोला जाएगा स्पेक्ट्रमी रेखा, इस स्पेक्ट्रमी रेखा के साथ, ठीक है, विभिन्न आवृत्तियों की रेखाएं होती हैं। समझ गए? ये लाइन पे ध्यान दो यार, इस रेखा के साथ विभिन्न आवृत्तियों की रेखाएं होती हैं, ये तो कभी बोर ने भी नहीं सोचा होगा कि यार इस रेखा के साथ विभिन्न आवृत्तियों की रेखाएं होती हैं, और इसे हम क्या बोलते हैं, इस, इसे क्या बोलते हैं हम, स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना कहते हैं। यार ये जो रेखाएं हैं हमारी, ये जो हमारी रेखाएं हैं, ये जो हमारी रेखाएं होंगी जो इसके साथ में है, यार ये भी तो कहीं ना कहीं से बन के आ रही होंगी, आ रही होंगी नहीं आ रही होंगी। यानी कि मुख्य ऊर्जा स्तर जो है, इसको बोला जाता है मुख्य ऊर्जा स्तर या मुख्य क्वांटम संख्या, या मुख्य ऊर्जा स्तर में, ठीक है, विभिन्न ऊर्जाओं के उपस्तर होने चाहिए जहां से ये रेखा आ रही है। अगर एक रेखा साथ में है तो एक उपस्तर होना चाहिए, दो रेखा साथ में है तो दो उपस्तर होने चाहिए। अच्छा मैं एक लाइन लिखवा दूं, ध्यान देना बेटा, बोहर के लाइन पे फोकस करो, बोहर के एटॉमिक मॉडल के अनुसार, ठीक है, बोहर के एटॉमिक मॉडल के अनुसार, ठीक है भैया, मॉडल के अनुसार बेटा फोकस करना ठीक से, ये लाइन मैं बहुत काम की लिखवाने वाला हूँ। बोहर के एटॉमिक मॉडल के अनुसार, ठीक है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में, ठीक है सर, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में, okay okay okay, hydrogen spectrum में, ठीक है, प्रत्येक रेखा की, प्रत्येक रेखा की, प्रत्येक रेखा की एक निश्चित आवृत्ति होनी चाहिए, ठीक है, एक निश्चित थ्योरी है, derivation कुछ नहीं है, एक निश्चित आवृत्ति होनी चाहिए, ठीक है, आवृत्ति होनी चाहिए, ठीक है। लाइन पर ध्यान देना, मैं जो मैंने बोला वही लिखवाऊंगा, एक निश्चित आवृत्ति होनी चाहिए। परंतु अर्थात कहने का मतलब यहाँ पे यह है कि अर्थात प्रत्येक रेखा एक अकेली रेखा होनी चाहिए, अर्थात प्रत्येक रेखा, ठीक है, एक अकेली रेखा होनी चाहिए, उसके साथ में कोई दूसरी रेखा ना हो, अर्थात एक रेखा, अर्थात प्रत्येक रेखा एक अकेली रेखा होनी चाहिए। ओके, समझ में आया कुछ? ठीक है सर, इतना तो समझ में आ गया। परंतु प्रयोगों द्वारा पाया गया, लाइन पे फोकस करना बेटे, प्रयोगों द्वारा होनी चाहिए, परंतु ठीक है, प्रयोगों द्वारा, प्रयोगों द्वारा पाया गया, ठीक है, पाया गया कि स्पेक्ट्रमी रेखा, लाइन पे ध्यान देना, इसको मैंने क्या बोल दिया, स्पेक्ट्रमी रेखा, ओके सर, स्पेक्ट्रमी रेखा के साथ, रेखा के साथ, ठीक है, विभिन्न आवृत्ति की, अरे यार क्या बात कर रहे हो सर, विभिन्न आवृत्ति, विभिन्न आवृत्तियों की रेखाएं होती हैं, ठीक है, रेखाएं होती हैं, ठीक है, जिन्हें हम क्या बोलते हैं बेटे, जिन्हें, ठीक है, स्पेक्ट्रमी रेखा की, जिन्हें स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना कहते हैं। बहुत काम की लाइन है, सूक्ष्म संरचना कहते हैं, ठीक है, यानी कि मुख्य ऊर्जा स्तर में विभिन्न ऊर्जाओं के उपस्तर होने चाहिए, ठीक है, इस लाइन पे ध्यान देना, ये बहुत काम लाइन, काम की लाइन है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका अर्थ है कि, इसका अर्थ है कि, ठीक है, मुख्य ऊर्जा स्तर में, मुख्य ऊर्जा स्तर में, ठीक है सर, मुख्य ऊर्जा स्तर में विभिन्न ऊर्जाओं के, फोकस करें ठीक से, विभिन्न ऊर्जाओं के, ठीक है बेटा, विभिन्न ऊर्जाओं, विभिन्न ऊर्जाओं के ठीक है, उपस्तर होने चाहिए, उपस्तर होने चाहिए, ये लाइन पे ध्यान देना, उपस्तर होने चाहिए, ठीक है। इस प्रकार बोहर का परमाणु मॉडल, ठीक है, इस प्रकार बोहर का परमाणु मॉडल, ठीक है, स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना को नहीं समझा सका। लाइन पे ध्यान देना, इस प्रकार, इस प्रकार, ठीक है, बोहर का परमाणु मॉडल, बोहर का एटॉमिक मॉडल, ठीक है, एटॉमिक मॉडल, ठीक है, स्पेक्ट्रमी रेखा की, स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना को, सूक्ष्म संरचना को नहीं समझा सका, नहीं समझा सका सका। अब आता है इसके बाद में, ठीक है, ये तो मैंने थोड़ी सी व्याख्या कर दी। अब इसके बाद में कौन आते हैं, बोहर आ जाते हैं अपनी कहानी लेकर, मतलब सोमरफील्ड आ जाते हैं अपनी कहानी लेकर। यानी कि सोमरफील्ड ने किसकी, सोमरफील्ड ने स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना की व्याख्या करने के लिए बोर के परमाणु मॉडल में संशोधन किया और इस संशोधित मॉडल को हम क्या बोलते हैं, सोमरफील्ड का एटॉमिक मॉडल कहते हैं। समझ गए? यानी कि सोमरफील्ड ने, यहां से एंट्री हो जाती है सोमरफील्ड की, मैंने बोला कि थ्योरी है सिर्फ। सोमरफील्ड, सोमरफील्ड ने किसकी, स्पेक्ट्रमी रेखा की, लाइन पे ध्यान देना बेटे ठीक से, स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना की, सूक्ष्म संरचना की व्याख्या करने के लिए, व्याख्या, ठीक है, व्याख्या, ठीक है, ओके, व्याख्या करने के लिए, व्याख्या करने के लिए, ठीक है, बोर के परमाणु मॉडल में, बोहर के परमाणु मॉडल में, परमाणु मॉडल में क्या करा, संशोधन किया, संशोधन, हाँ, ठीक है, संशोधन किया, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, क्या, जिसे sommerfeld atomic model कहते हैं, Sommerfeld, okay, Sommerfeld atomic model कहते हैं, एटॉमिक मॉडल कहते हैं। चलिए साहब, अब पहली अभिधारणा यहां से आती है, यानी कि इस मॉडल की निम्नलिखित अवधारणाएं हैं, ठीक है, फोकस करना लाइन पे ठीक से। इस मॉडल की निम्नलिखित अवधारणाएं हैं, भैया ये लिख के आना पड़ेगा, इतनी थ्योरी आपको पेपर में। इस मॉडल की निम्नलिखित अवधारणाएं हैं, ठीक है सर। चलिए, इस मॉडल की निम्नलिखित अवधारणाएं हैं, ओके सर, ओके, अवधारणाएं। तो सबसे पहली जो अवधारणा है ना, वो ये कहते हैं कि बोर के अनुसार, बोहर ने क्या बताया था कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर कक्षाओं में घूमता, वृत्ताकार कक्षाओं में घूमता। ये कहते हैं कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्तीय कक्षा यानी कि वृत्तीय पथ पर ना घूमकर दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में घूमता है तथा नाभिक एक फोकस पर होता है। केपलर के नियम जैसे बिल्कुल सेम टू सेम, जैसे केपलर के नियम याद कर लिए वही सोमरफील्ड का परमाणु मॉडल याद कर लिया आपने, ठीक है। यानी कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, बेटा फोकस करना ठीक से, इलेक्ट्रॉन, ठीक है सर, नाभिक के चारों ओर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन किसके बेटे, नाभिक के चारों ओर, ओके सर, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, ठीक है भैया, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, ठीक है, वृत्तीय पथ पर ना घूमकर, वृत्तीय पथ पर, ठीक है, ना घूमकर, वृत्तीय पथ पर ना घूमकर, ठीक है, दीर्घ वृत्ताकार, ठीक है, दीर्घ वृत्ताकार, ओके, दीर्घ वृत्ताकार, दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में घूमता है, में घूमता है, ठीक है, जिसके एक फोकस पर, जिसके एक फोकस पर क्या होता है, जिसके एक फोकस पर, जिसके एक फोकस पर नाभिक होता है। ओके, चलिए मैं चित्र बना के दिखाता हूँ आपको, नाभिक होता है। पहला पॉइंट हमारा कंप्लीट हो गया यहीं पर, ठीक है, पहला पॉइंट, ठीक है। इसको हम Bohr Sommerfeld atomic model भी कहते हैं, घबराना मत, इसको हम Bohr Sommerfeld atomic model भी कहते हैं। चलिए मैं आगे देखता हूँ, क्या मैं दीर्घ वृत्ताकार कक्षा बना दूं आपको? ओके ओके, चलो शक्तिमान बना दो, लो साहब ये हमने बना दिया है ना। तो लाइन पे ध्यान देना, जो हमारा नाभिक होता है ना प्लस जेडी, वो यहाँ होता है बेटे, ये ये है प्लस जेडी नाभिक पर चार्ज। अब ये भैया इसकी एक एक्सिस आ गई है और ये आ गई है मेरे पास इसकी एक एक्सिस, ठीक है, इसको बोलेंगे हम अर्ध दीर्घ अक्ष और इसको बोलेंगे हम अर्ध लघु अक्ष, ठीक है, हो गया इतना, ठीक है, इतना चित्र आप समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में घूम रहा नाभिक कहाँ है, एक फोकस पर है, this one is क्या है मेरे पास बेटा, ये नाभिक हो गया। क्या यहाँ तक समझ में आया कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्तीय पथ पर ना घूमकर दीर्घवृत्ताकार कक्षा में घूमता है तथा जिसके एक फोकस पर क्या होता है, नाभिक होता है, ठीक है, हो गया। अच्छा ठीक है, अच्छा इसका सेकंड एजम्पशन क्या होना चाहिए आप मुझे खुद बताओ, यानी कि इलेक्ट्रॉन की पोजीशन अगर हमें ज्ञात करनी है तो उसके लिए दो कोऑर्डिनेट आप यूज़ करोगे। तो पहला जो कोऑर्डिनेट होता है, इसको मैं थोड़ा साइड में लिखूंगा, वो देखो एक तो मेरे पास हो गया, अगर इलेक्ट्रॉन की पोजीशन आपको फाइंड करनी है तो दो कोऑर्डिनेट यूज़ करने पड़ेंगे, एक तो रेडियल डिस्टेंस और दूसरा मेरे पास एजीमुथल एंगल, एजीमुथल एंगल यानी कि द्विगंशी कोण। तो सेकंड नंबर में ये लिखवाने वाला हूँ कि इलेक्ट्रॉन की जो पोजीशन होती है वो दो कोऑर्डिनेट are और फाई द्वारा व्यक्त की जाती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन की पोजीशन, फोकस करें लाइन पर, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की जो पोजीशन होती है, स्थिति, कि भाई ये मेरे पास यहाँ पे क्या है, एक इलेक्ट्रॉन हैगा, ये क्या बेटा मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन जो कि इधर की ओर को दौड़ेगा, ठीक है, ये क्या मेरे पास एक इलेक्ट्रॉन है जो कि इधर की ओर को दौड़ना शुरू कर देगा। इलेक्ट्रॉन की जो पोजीशन है, इलेक्ट्रॉन की पोजीशन, ठीक है, दो कोऑर्डिनेट, दो कोऑर्डिनेट, ठीक है सर, दो कोऑर्डिनेट्स किस पे, आर और फाई द्वारा व्यक्त की जाती है, द्वारा व्यक्त की जाती है, व्यक्त की जाती है। अच्छा, आर और फाई द्वारा व्यक्त की जाती है। यहाँ पे आर क्या है, आर जो है बेटे वो है रेडियल डिस्टेंस, रेडियल डिस्टेंस, ठीक है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी, radial distance. Okay sir, okay. और सर ये जो फाई है ये क्या है, azimuthal angle, azimuthal, okay sir, okay, azimuthal angle, ठीक है, यानी कि द्विगंशी कोण, ठीक है, यह आ गया। अब इसका मतलब है जब आपने इलेक्ट्रॉन की पोजीशन को दो कोऑर्डिनेट द्वारा व्यक्त किया है तो इसका मतलब समझ में आ रहा है, यहाँ क्या समझ में आ रहा है, इसका मतलब समझ में आ रहा है कि इलेक्ट्रॉन की स्वतंत्रता की कोटियां दो होंगी, होंगी नहीं होंगी। चलिए मैं इस पॉइंट को जरा मैं इसको इरेज करवा दे रहा हूँ, हटा दो जरा इसको बेटा, ये लिख के आना पड़ेगा, नंबर लेकर आना है पूरे आपको, तो कर दूँ मैं इसको इरेज, ठीक है सर, लो मैंने इसको इरेज कर दिया क्योंकि इसका अब हमारे पास कोई काम धाम नहीं है, बस पढ़ना है और पढ़ के छोड़ देना इस चीज़ को हमें। चलिए साहब, इसके बाद जो होगा तमाशा होगा, ठीक है। अब जो मैं लिखवाने करवाने वाला हूँ ऐसा तमाशा जो आपने भी ना देखा होगा, बस हो चुका है, थोड़ा सा रह गया मॉडल, ठीक है, हो गया कंप्लीट ना, ओके ओके। यानी कि इलेक्ट्रॉन की इसी लाइन में इसी पॉइंट में लिखना, इलेक्ट्रॉन की, ठीक है सर, इलेक्ट्रॉन की स्वतंत्रता यानी कि डिग्री ऑफ फ्रीडम कितनी होंगी, दो। इंग्लिश में दे रहा हूँ यार मैं, degree of freedom, degree of freedom कितनी होंगी बेटे, दो होंगी, दो होती है, दो होती है, ठीक है। सोमरफील्ड आ गए, सोमरफील्ड के अनुसार प्रत्येक डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए क्वांटीकरण की एक शर्त होती है, ठीक है, यानी कि सोमरफील्ड के अनुसार, लाइन पे ध्यान देना बेटे, सोमरफील्ड के अनुसार, ठीक है, सोमरफील्ड के अनुसार, ठीक है, ठीक है। देखो हर एक लाइन को क्लियर करते हुए समझो, क्योंकि देखो मैं लिखवा भी रहा हूँ और यार मैं समझा भी रहा हूँ, तो सिंपल सी बात है आप लोग को वो समझ जाना चाहिए, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन की डिग्री ऑफ फ्रीडम दो होती है, ठीक है। सोमरफील्ड के अनुसार, सोमरफील्ड ने क्या बताया कि प्रत्येक डिग्री ऑफ फ्रीडम, ठीक है, प्रत्येक डिग्री ऑफ फ्रीडम, प्रत्येक डिग्री ऑफ फ्रीडम जो होती है, प्रत्येक डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए, ठीक है, क्वांटाइजेशन, जिसको हिंदी में कहते हैं क्वांटीकरण, क्वांटीकरण की एक शर्त होती है। क्या होती है बेटे, एक शर्त होती है, एक शर्त होती है। अब क्या शर्त होती है वो भी हम चेक कर लेते हैं। तो शर्त होगी किसके लिए, एक तो मेरे पास रेडियल डिस्टेंस के लिए होगी, दूसरी शर्त होगी मेरे पास एजीमुथल क्वांटा, एजीमुथल एंगल के लिए होगी। अच्छा ठीक है, चलिए रेडियल डिस्टेंस के संगत क्वांटीकरण की एक शर्त है, और क्या शर्त है, वो शर्त ये वाली होती है, ध्यान देना बेटे, P R equal to N R, ठीक है, एच अपॉन टू पाई, ठीक है, एच अपॉन टू पाई। ये फोकस करना लाइन पे ठीक से, ये मैं लिखवाऊंगा अभी, घबराओ मत।
ठीक है सर, ओके ओके। जहाँ एन आर क्या है बेटा, ये जहाँ एन आर जो है ना वो है तुम्हारे पास, एन आर जो है वो है तुम्हारे पास, इसकी जो वैल्यू होगी एन की, क्योंकि रेडियल डिस्टेंस है तो इसकी जो वैल्यू होगी वो जीरो हो सकती है, एक हो सकती है, दो हो सकती है, दो डॉट दो डॉट आगे हो सकती है। उसको हम बोलते क्या है एन आर को, जल्दी बताओ बेटा। इसको बोलते हैं रेडियल क्वांटम नंबर। ये क्या है बेटा, रेडियल क्वांटम नंबर, ठीक है, रेडियल क्वांटम क्वांटम नंबर, ठीक है। ये क्या रेडियल क्वांटम नंबर होता है। ओके सर, ओके हो गया। अब मुझे क्या लिखवाना, अब मुझे क्या लिखवाना कि भैया रेडियल डिस्टेंस आर के संगत क्वांटीकरण की शर्त है कि, क्या शर्त है, चलिए लिखवा दे रहा हूं। किसके अंतर्गत, radial distance, okay, radial distance के संगत, ठीक है, रेडियल डिस्टेंस के संगत क्वांटीकरण यानी क्वांटीकृत, क्वांटीकृत की शर्त है कि, शर्त है कि इलेक्ट्रॉन का रेडियल मोमेंटम यानी कि त्रिज्यीय संवेग, इलेक्ट्रॉन का, किसका, इलेक्ट्रॉन का रेडियल, ठीक है सर, इलेक्ट्रॉन का रेडियल मोमेंटम, कितना बड़ा नाम है, मोमेंटम एच अपॉन टू पाई का पूर्णांक गुणज होता है, ठीक है, पूर्णांक गुणज होता है, पूर्णांक गुणज होता है, ठीक है सर, पूर्णांक गुणज होता है, अर्थात लिख दो यूं यूं, अर्थात ये आ गया। इसी तरह से, इसी तरह से भैया ये आ गया एजीमुथल एंगल के संगत क्वांटीकृत की शर्त है, ठीक है, ध्यान देना जरा। इसी प्रकार, इसी प्रकार एजीमुथल, ठीक है, एजीमुथल एंगल के संगत, एंगल के संगत, ठीक है, क्वांटीकृत की शर्त है, क्वांटीकृत की शर्त है कि इलेक्ट्रॉन, ठीक है बेटा, इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम, कोणीय वेग, एंगुलर मोमेंटम, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो भी क्या होता है, एच अपॉन टू पाई का क्या होता है, पूर्णांक गुणज होता है, पूर्णांक गुणज होता है, ठीक है बेटा, पूर्णांक गुणज होता है। अर्थात मैं क्या लिख दूंगा, अर्थात, अर्थात मैं लिख दूंगा यहां पर, अर्थात मैं लिख दूंगा यहां पे पी फाई एन फाई, ठीक है, और एच अपॉन में कितना जाएगा बेटा यहाँ पे, ये टू पाई, ठीक है, ये लाइन पे ध्यान देना। इसका मतलब है एन फाइव क्या है, यहाँ एजीमुथल क्वांटम नंबर होता है, इसकी वैल्यू वन टू थ्री होती है, जीरो नहीं होती, ठीक है। यहाँ तक का स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि मैं इसको इरेज करने वाला हूँ, ले लिया होगा, ठीक है। चलिए साहब मैं इसको हटा देता हूँ। देखो सोमरफील्ड का परमाणु मॉडल पढ़ रहे हैं काफ़ी हद तक, bsc 5th semester में है, चाहता तो दो पॉइंट निकलवा के लिखवा के निकल लेता, क्योंकि भैया bsc 5th semester में लॉन्ग क्वेश्चन आपसे पूछता तो शुरू से लेकर लास्ट तक करके आना पड़ेगा मेरे दोस्तों, ना करा तो धुआं निकल जाएगा। चलिए जहाँ एन फाइव क्या है ये भी लिख दो कि यार ये एन फाइव क्या है, जहाँ एन फाइव जो होता है ना, इसको हम उसकी value one two three dot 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 dot, क्या नाम है इसका, इसका नाम है एजीमुथल क्वांटम नंबर है, एजीमुथल क्वांटम नंबर, इसे आप एल से शो कर सकते हो, क्वांटम नंबर, ठीक है। लो साहब इतना इतना बढ़िया नाम हो गया, इतना बड़ा नाम हो गया हमारा ये, ठीक है, हो गया वैल्यू। अब देखो आपको पता होना चाहिए कि एन आर तथा एन जो मेरे पास फाई है दोनों पूर्णांक हैं, दोनों पूर्णांक हैं, ठीक है सर, दोनों पूर्णांक हैंगे, दोनों पूर्णांक हैं, तो इन दोनों का योग कितना होगा, इन दोनों का योग किसके बराबर होगा बेटे, एन के बराबर होगा, जहां एन क्या है, मुख्य क्वांटम संख्या है, ठीक है। जहां एन की जो वैल्यू होगी वो भी कितनी होगी, one two three dot dot dot, क्या है ये, मुख्य क्वांटम संख्या, मुख्य क्वांटम संख्या, मुख्य क्वांटम संख्या। अब चित्र में देखो जरा, चित्र में देखो मैंने लिखवाया है कि दीर्घवृत्त की या दीर्घवृत्ताकार कक्षा की अर्ध दीर्घ अक्ष ए है और अर्ध लघु अक्ष कितनी है मेरे पास, वी है, दिखाई दे गई, ठीक है। तो देखो दीर्घवृत्ताकार कक्षा की, ठीक है भैया, चित्र में देखो ध्यान से, आपने पीछे स्क्रीनशॉट लिया, दीर्घवृत्ताकार कक्षा की, कक्षा की जो मेरे पास अर्ध दीर्घ अक्ष है, अर्ध दीर्घ अक्ष है, अर्ध दीर्घ अक्ष कितनी है बेटे, ए है, और अर्ध लघु अक्ष कितनी है मेरे पास, अर्ध लघु अक्ष जल्दी बताओ, अर्ध लघु अक्ष कितनी है मेरे पास, वी है। तब देखो, तब, तब मेरे पास आ जाएगा बी अपॉन ए, फोकस करना लाइन पे, वी अपॉन ए और एन फाइव अपॉन कितना आएगा, N phi upon, N phi upon N, तो बी अपॉन ए और एन फाइव अपॉन एन, ये लाइन पे ध्यान देना, B upon A N phi upon N. इसका मतलब क्या हुआ मेरे दोस्तों, इसका मतलब क्या हुआ मेरे दोस्तों कि इलेक्ट्रॉन उन्हीं दीर्घवृत्ताकार कक्षाओं में घूम सकता है जिनके लिए बी अपॉन ए का जो रेशियो है वो एन फाइव अपॉन एन के रेशियो के बराबर होगा, जिस तरह से बोर ने समझाया था, सेम इन्होंने भी वैसे समझाया है, ठीक है, इन्होंने भी वैसे समझाया है कि भैया यानी कि आप डायरेक्टली बोल सकते हो कि सोमरफील्ड के अनुसार वे दीर्घवृत्ता, वे दीर्घवृत्ताकार कक्षाएं मान्य होंगी जिनके लिए, यानी कि चलो मैं लिख ही दे रहा हूँ इस चीज़ को भी, ठीक है, समरफील्ड के अनुसार, अतः करके, अतः समरफील्ड, समरफील्ड के अनुसार, ठीक है, अनुसार वे दीर्घवृत्ताकार कक्षाएं, वे दीर्घ वृत्ताकार कक्षाएं क्या होंगी? वे दीर्घवृत्ताकार कक्षाएं मान्य होंगी। कक्षाएं कैसी होंगी बेटे? कक्षाएं मान्य होंगी, ठीक है, मान्य होंगी जिनके लिए, जिनके लिए, ठीक है, बी अपॉन ए का अनुपात, ठीक है, ए का अनुपात एन फाई अपॉन एन के अनुपात के बराबर होगा, अनुपात के बराबर होगा, ठीक है, एम राइट, ओके। कितने पॉइंट हो गए मेरे पास? सेकंड पॉइंट हो गया, ठीक है, हो गया कंप्लीट। यहाँ तक का जल्दी स्क्रीनशॉट ले लो, देख के रहे हो तो B upon A N phi upon N, यानी कि बी क्या है, अर्ध लघु अक्ष तथा अर्ध दीर्घ अक्ष का जो अनुपात होता है वो एज़ोमिथल क्वांटम नंबर एन मुख्य क्वांटम संख्या, ठीक है, यानी कि, अ, मेन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर के अनुपात के कैसा होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो उन्हीं कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन, उन्हीं दीर्घवृत्ताकार कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन घूम सकता है। जल्दी फास्टली यहाँ तक का स्क्रीनशॉट ले लो, ले लिया होगा आप लोगों ने। थर्ड पॉइंट मैं तुम्हें और लिखवाता हूँ अभी। चलिए सर, थर्ड पॉइंट क्या लिखवाने वाले हैं, बड़ा स्पेशल पॉइंट है। थर्ड पॉइंट भी थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा नहीं, बस थोड़ा सा है, छोटा सा नन्हे मुन्ने बच्चों वाला, जिसको आप बड़ी आसानी से कवर कर लोगे, कर लोगे ना? अरे यार ये बात हो रही है फिर, चलिए देखते हैं फिर। चलिए थर्ड पॉइंट पे हम डिस्कस कर लेते हैं एक बार। तो थर्ड पॉइंट जो समरफील्ड का कहना था वो ये कहना था, जो एज़िमुथल क्वांटम नंबर है, azimuthal quantum number N phi जो है वो इलेक्ट्रॉन कक्षा की आकृति को व्यक्त करता है। यानी कि एज़िमुथल, लाइन पे ध्यान देना, azimuthal quantum number, azimuthal quantum number जो होता है, एज़िमुथल क्वांटम नंबर यानी कि एन फाई जो होता है, ठीक है बेटे, अरे यार बड़ा छोटा वाला बन जाए यार, एन फाई वो इलेक्ट्रॉन कक्षा, इलेक्ट्रॉन कक्षा की आकृति को क्या करता है, निर्धारित करता है, आकृति को व्यक्त करता है, ठीक है, कैसे व्यक्त करता है, ठीक है सर, ठीक है। Azimuthal quantum number N phi electron कक्षा की आकृति को क्या करता है, व्यक्त करता है। चलिए कैसे करता है वो भी अब हम चेक कर लेते हैं। देखो जो एन फाई का यानी कि एन के, एन के किसी मान के लिए, एन के किसी मान के लिए, ठीक है सर, एन के किसी मान के लिए जो एन फाई की वैल्यू होती है ना, एन फाई का मान कितना होना चाहिए मेरे दोस्तों, या तो एक या दो या तीन डॉट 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 कहाँ तक एन होगा, एन होगा। और ध्यान देना अगर मेरे पास तीन है तो एन बराबर तीन के लिए जो एन फाई की वैल्यू होगी वो वन टू कितनी होगी, थ्री होगी। कैसे वो भी हम चेक कर लेते हैं, देखो ठीक है। तो सबसे पहले एक बड़ी सी कक्षा बनाओ इस टाइप से, लो साहब मैंने इतनी बड़ी कक्षा बना दी। ये है एन बराबर तीन और एन फाइव बराबर कितना गया मेरे पास, चलो तीन के लिए बना दिया मैंने, है ना। ये मेरे पास इलेक्ट्रॉन हो गया और ये इलेक्ट्रॉन घूम रहा है इधर को, इस टाइप से घूम रहा है। ओके, अरे घूमने दो, मस्त मजा मजा मार रहा है ये। चलिए ये मेरे पास कौन सा आ गया, मेरे पास प्लस के जेड आ गया, नाभिक आ गया हमारा ये। अब भैया थोड़ी सी इलेक्ट्रॉन को साले को ऊपर घुमा दो, इसमें दिक्कत पड़ रही है चित्र बनाने में। तो अब जो मेरे पास कक्षा आ गई दूसरी वाली जो आ गई, क्योंकि एन फाइव ए का मान वन टू थ्री होंगे, तो जो दूसरी कक्षा आ गई मेरे पास वो थोड़ी सी इतनी बड़ी लेनी है, बढ़िया करके बनाना चित्र ऐसा करके, ये ठीक है, इस टाइप से बनाना चित्र ये वाला बना दिया मैंने, ठीक, थोड़ी सी बड़ी हो गई, हो गई बड़ी, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा ठीक है, ये किसकी वैल्यू आई है मेरे पास, एन का मान तीन है, लेकिन एन फाइव का मान कितना है, दो हो गया। इसी प्रकार से मैं एक और ले लूँगा, छोटी सी कक्षा इसी के जैसी, ये वाली, ठीक है, ये दूसरी कक्षा आ गई मेरे पास, तो एन का मान तीन हो गया, लेकिन एन फाइव की वैल्यू मेरे पास कितनी हो गई बेटा, वन हो गई, ठीक है। यहाँ भी इलेक्ट्रॉन घूमेगा इस साइड में, यहाँ भी क्या होगा, इलेक्ट्रॉन घूमेगा इस साइड में, ठीक है। तो इस टाइप से आप कक्षाएं बना सकते हो, बहुत सारी, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। या और डार्क बना के ऐसा करके लेके जाओ, साले को पकड़ के ऐसे लेके जाओ, फिर उसको और लेके जाओ, तो और अच्छा लगेगा, क्योंकि चित्र तो सही है, काफ़ी हद तक बड़े चित्र बनाओ, कोई दिक्कत ना है, ठीक है। तो इस टाइप से आप बना सकते हो कक्षाएं। तो ये क्या है मेरे पास, एन बराबर तीन के लिए, एन बराबर तीन के लिए, ठीक है, उपकक्षाएं, एन बराबर तीन के लिए उपकक्षाएं, ठीक है भैया, उपकक्षाएं। तो यहाँ तक दे दो, काफ़ी है, ठीक है, काफ़ी हद तक वर्णन कर दिया समरफील्ड के परमाणु मॉडल का, लेकिन मैं अभी थोड़ा सा और लिखवाऊंगा, यानी कि एनबी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, तीसरा नंबर, चौथा नंबर देख लेते हैं। एनबी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, एनबी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ठीक है, लाइन पर फोकस करना। एनबी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा मेरे पास आती है ना, एनबी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, वो भैया हमारी होती है ई एन बराबर कितनी होती है मेरे दोस्त, कितनी होती है, माइनस के two pi square M Z की पावर, जेड स्क्वायर और ई की पावर फोर, और डिपेंड करती है ये कक्षा की संख्या एन स्क्वायर पे, प्लांक कांस्टेंट और फोर पाई एप्सिलॉन नोट का स्क्वायर। इसका मतलब ये हुआ कि एनबी कक्षा में जो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा है, यानी कि ऊर्जा जो होती है, ऊर्जा जो होती है बेटा वो काय पे डिपेंड करती है, ऊर्जा, ठीक है, मुख्य क्वांटम संख्या पे निर्भर करती करती है, मुख्य क्वांटम, मुख्य क्वांटम संख्या पर क्या करती है, निर्भर करती है, निर्भर करती है, ठीक है। ध्यान देना, ऊर्जा जो है मुख्य क्वांटम संख्या पर निर्भर करती है, एजीमुथल क्वांटम संख्या पर निर्भर नहीं करती बेटे, as azimuthal quantum, azimuthal quantum number, ठीक है, एजीमुथल क्वांटम नंबर पर निर्भर नहीं करती, पर निर्भर नहीं करती। अब क्या होगा, अब क्या हुआ कि ऊर्जा मुख्य क्वांटम संख्या पर निर्भर कर रही है, कर करती है, परंतु एज़िमुथल क्वांटम संख्या पर निर्भर नहीं करती। यानी कि ऊर्जा मुख्य क्वांटम संख्या पर निर्भर करती है परंतु, ठीक है, परंतु एज़िमुथल क्वांटम नंबर पर निर्भर नहीं करती। इसका मतलब है ऊर्जा का वही मान प्राप्त होता है जो बोर के परमाणु मॉडल से प्राप्त होता है। यानी कि अब तक जो हमने पढ़ा उसके अकॉर्डिंग हम, उसके अकॉर्डिंग हम रेखा, स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना की व्याख्या नहीं कर सकते। तो फिर सोमरफेल्ड ने अपने मॉडल में संशोधन करा, जिसको हम बोलते हैं करेक्शन ऑफ सोमरफेल्ड मॉडल। उसके बाद में सारी कहानी की सारी, सारी की सारी कहानी फाइनल हो जाती है। ठीक है, ये उतनी ही ऊर्जा होती है, ये उतनी, ये उतनी ही ऊर्जा होती है, ऊर्जा होती है जितनी बोर के, बोर के एटॉमिक मॉडल से प्राप्त होती है, एटॉमिक मॉडल से प्राप्त होती है, प्राप्त होती है। अर्थात, ठीक है, अर्थात, ठीक है, अर्थात क्या बेटा, इतनी जितनी बोर के एटॉमिक मॉडल से प्राप्त होती है, अर्थात हम लिख सकते हैं आगे को के निर्भर नहीं करती है, ये उतनी ही ऊर्जा होती है जितनी बोर के एटॉमिक मॉडल से प्राप्त होती है। अर्थात यह मॉडल, यह मॉडल स्पेक्ट्रमी रेखा की, स्पेक्ट्रमी रेखा की, ठीक है, यह मॉडल स्पेक्ट्रमी रेखा की सूक्ष्म संरचना की, सूक्ष्म संरचना की व्याख्या करने में असफल रहा, व्याख्या करने में असफल रहा, थोड़ी बहुत करी पर नहीं कर पाया, असफल रहा, ठीक है, असफल रहा, ठीक है। अब लगा लो, बोर ने तो फेल था तो ये भी मॉडल थोड़ा फेल हुआ, लेकिन क्या हुआ कि बाद में सोमरफेल्ड ने अपने मॉडल में संशोधन कर लिया, इसको हम बोलते हैं करेक्शन। यानी कि आप डाल देंगे हेडिंग, हम सही डालो बेटा हेडिंग, ठीक है, पर थोड़ा सा रहेगा, ज़्यादा नहीं, बस हो चुका। Correction, correction of Sommerfeld, Sommerfeld, ठीक है, Sommerfeld atomic model, atomic model. जल्दी यहाँ तक का स्क्रीन लो जल्दी फास्टली, बस थोड़ा सा दो लाइन और लिखवानी है। अपेक्षिकता का सिद्धांत आ जाता है इसमें, उसके द्वारा हम व्याख्या कर देते हैं, ठीक है, जल्दी फास्टली यहाँ तक ले लिया स्क्रीनशॉट, ओके ओके, हटा दूँ मैं इसको, ठीक है, ठीक है, हो गया यहाँ तक। अब सोमरफेल्ड अपने असली पॉइंट पर आ गए। असली पॉइंट क्या था उनका, ये था कि भाई इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर नाभिक के कारण लगने वाले आकर्षण बल के अंतर्गत दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में गति करता है।
समझ गए? अब तुम्हें पता होना चाहिए यार, क्योंकि देखो आपने केपलर्स के नियम भी पढ़े हैं तो सेम वही कहानी होती है। नाभिक कहाँ बेचारा यहाँ रहा, इलेक्ट्रॉन कहाँ बेचारा इस दीर्घवृत्ताकार कक्षा में यहाँ रहा, ठीक है, और ये इधर को मोशन कर रहा है। तो नाभिक यानी कि दूरी बदलने पर, इलेक्ट्रॉन की दूरी बदलने पर इलेक्ट्रॉन की चाल बदलती है, इलेक्ट्रॉन की दूरी बदलने पर इलेक्ट्रॉन का वेग बदलता है। यानी कि इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आने पर, इलेक्ट्रॉन नाभिक के ओर आने पर इसकी जो रेडियल जो तुम्हारे पास ये त्रिज्या होगी वो धीरे धीरे घटती जाएगी, जिससे वेग भी क्या होता है, धीरे धीरे घटता जाता है। अपेक्षिक अपेक्षिकता का सिद्धांत आपसे ये कहता है कि अगर इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ता है तो उसका द्रव्यमान भी बढ़ेगा। तो अपेक्षिकता के सिद्धांत के अनुसार एक फॉर्मूला ड्राइव करेंगे, उसके बाद में प्रूफ कर देंगे, है ना। तो सबसे पहले मैं पॉइंट लिखवाने वाला हूँ कि सोमरफील्ड के अनुसार, ठीक है, सोमरफील्ड के अनुसार, सोमरफील्ड के अनुसार, ओके सर, ओके, सोमरफील्ड के अनुसार, ठीक है, नाभिक यानी कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, फोकस करें लाइन पर, इलेक्ट्रॉन किसके चारों तरफ बेटे, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर, ठीक है, नाभिक के कारण, ठीक है, नाभिक के कारण लगने वाले, ठीक है, लगने वाले आकर्षण बल के अंतर्गत, ठीक है, आकर्षण, क्योंकि इन दोनों के बीच में इस पर माइनस होता है, इस पर प्लस होता है, तो सिंपल सी बात है इन दोनों के बीच में अट्रैक्शन फोर्स काम करेगा। नाभिक के कारण लगने वाले आकर्षण बल के अंतर्गत, आकर्षण, ठीक है, बल के अंतर्गत क्या करता है भैया, अंतर्गत, ठीक है, दीर्घवृत्तीय कक्षा में, दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में, दीर्घवृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाता है, में चक्कर लगाता है, चक्कर लगाता है, ठीक है, लगाता। इलेक्ट्रॉन की, इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी बदलने पर, इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी बदलने पर, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी बदलने पर, बदलने पर, ठीक है, बदलने पर इलेक्ट्रॉन का वेग बदलता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का वेग क्या होता है बेटे, बदलता है, इलेक्ट्रॉन का वेग बदलता है, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बदलता है, इलेक्ट्रॉन का वेग क्या होता है, बदलता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का वेग क्या होता है बेटा, बदलता है। लाइन पर ध्यान देना, यानी कि इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी बदलने पर इलेक्ट्रॉन का वेग बदलता है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के जितनी पास आता है, इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आने पर, यानी कि इलेक्ट्रॉन किसकी, इलेक्ट्रॉन नाभिक की ओर आने पर, नाभिक के ओर आने पर, इलेक्ट्रॉन नाभिक के ओर आने पर, आने पर जो इसकी रेडियल डिस्टेंस है, आर की जो वैल्यू है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी, यहाँ ज़्यादा है, यहाँ कम, यहाँ और कम हो जाएगी। रेडियल डिस्टेंस कैसी होती है बेटे, रेडियल डिस्टेंस कम होती है, कम होती है, जिससे क्या होता है, जिससे इसका जो वेग होता है ना, जिससे इसका वेग, जिससे इसका वेग घटता है, घटता है, ठीक है। आपेक्षिकता के सिद्धांत से, लाइन पे ध्यान देना, एक नया सिद्धांत यहाँ पर आता है आपेक्षिकता के सिद्धांत से, ठीक है बेटे, आपेक्षिकता के सिद्धांत से, सिद्धांत के अनुसार, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ने पर, यह पूरी थ्योरी है यार, इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ने पर, इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ने पर, इलेक्ट्रॉन का वेग बढ़ने पर, ठीक है, इसका द्रव्यमान बढ़ता है, इसका द्रव्यमान क्या होता है, बढ़ता है, इसका द्रव्यमान बढ़ता है। अतः आपेक्षिकता का सिद्धांत, अतः अतः आपेक्षिकता का सिद्धांत, आपेक्षिकता के सिद्धांत को, ओके सर ओके, आपेक्षिकता के काय को, सिद्धांत को, ठीक है भैया, आपेक्षिकता के सिद्धांत को क्या करने पर, शामिल करने पर, ठीक है बेटे, शामिल करने पर, चलो एक डंडा और लगा दियो शामिल पे, शामिल करने पर, ठीक है, एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ठीक है, एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा का एक नया फॉर्मूला ड्राइव हो जाता है। फॉर्मूला होता है ई एन बराबर माइनस के Z square R H C upon का कितना होता है भैया, एन स्क्वायर होता है। ये तो तुम्हें पता नहीं चाहिए मुख्य क्वांटम संख्या। माइनस के फिर से मेरे पास क्या आता है यहाँ पर, फिर से मेरे पास आता है आर अल्फा स्क्वायर और जेड की पावर फोर आता है, यहाँ पर एन की पावर मेरे पास फोर आ जाता है और ब्रैकेट में आ जाता है N upon N five minus के three upon four, three upon four. तो बेटा ये जो फॉर्मूला आया इसमें अब आप ये देखो जो इलेक्ट्रॉन की जो ऊर्जा होती है एनवी कक्षा में वो दो चीज़ों पर डिपेंड कर रही है, एक मेरे पास एन पे डिपेंड करेगी और एक मेरे पास काय पे डिपेंड कर रही है, एन की घात चार तो है, एक तो एन पे डिपेंड कर रही है और एक एन फाइव पे डिपेंड कर रही है। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन की अब ऊर्जा आ रही है वो किस पे डिपेंड कर रही है, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा जो है वो एन तथा एन फाइव पर निर्भर करती है, निर्भर करती है, ठीक है, आप समझ में आया, यानी कि उप ऊर्जा स्तर पर डिपेंड करती है। आया इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा एन तथा एन फाइव पर निर्भर करती है, अर्थात उप कोशों पर निर्भर करती है या उप कक्षा या फिर उप स्तर पर निर्भर करती है। अतः इस प्रकार, अतः इस प्रकार, ठीक है, यह मॉडल, ठीक है, इस प्रकार यह मॉडल किसकी व्याख्या करने में स्पष्ट, यानी कि किसकी व्याख्या कर सका, यानी कि स्पेक्ट्रमी, ठीक है भैया, स्पेक्ट्रमी रेखा स्पेक्ट्रम में रेखा की सूक्ष्म संरचना की, सूक्ष्म संरचना की व्याख्या कर सका, व्याख्या कर सका। ठीक है, बस हो गया यहाँ तक। चलिए यहाँ तक का स्क्रीनशॉट लो और भैया इस टॉपिक को बार-बार लिख लिख के याद करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। थैंक्स।